असलाम अलेकूम गाइज आज की हमारी विडियो कोकिंग की नहीं है हम आज कुछ प्रोडक्स रिव्यू करने वाले हैं स्पेशली रमजान के लिए तो आपको काफी हल्प हो जाएगी इन प्रोडक्स से हमें फ्लेवरी की तरफ से यहां कुछ शेर्बट्स आये हैं इनके पास 50 से ज्यादा फ्लेवर्स अवैलेबिल है और इन्होंने हमें भेज हैं ब्लूबेरी, स्पाइसी सोडा, लीची, और यह है कालाखटर स्वीटन सार तो इनकी जो सारी डीटेल्स हैं इनके कॉन्टाक्ट नमबर, इंस्टेग्राम लिंक, सब कुछ हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे आप जरूर चेक करना और चलिए अब हम शर्बट ट्राइ करते हैं बनाके तो सबसे पहले हम यहाँ बुबेरी फ्लीवर ट्राइ करेंगे, तो एक गलास में हम थोड़ा सा सिरप ले लेंगे उच्छा इससे ट्राइ करने कि दो मेथर्ड hybrid घ़िय अप इसे पानी के साथ भी ट्राइ कर सकते हैं और सोडा के साथ भी ट्राइ कर सकते हैं लेकिन क्योंकि मेरे पास अभी फिलाल Soda available नहीं है तो मैं इसी पानी के साथ बना रही हूँ आप इससे जरूर Soda के साथ ही Try करें उप Spicy Soda जैसे इसका नाम है तो आप समझी गए होगे कि हमें इससे Soda के साथ Try करना है और मैंने आपको बताई हूँ के मेरे पास सोडा अवेलेबिल नहीं है लेकिन आप प्लीज इसे सोडा में ट्राइ करें स्वीट एंसार काला खटा फ्लेवर हम इसे पानी के साथ ट्राइ करेंगे यह बिल्कुल जुहू बीच पे जो हमें काला खटा शर्बत और गोला मिलता है सेम उसी का टेस्ट है अब रॉयल फारुदा हम ट्राइ करेंगे जिसके लिए हमने दूद लिये है आपको ध्यान रखना है कि दूद हम एकदम थंडा यूज़ करें अगर आप जरा भी गरम या वाम मिल्क यूज़ करेंगे तो दूद फट सकता है लास्ट हम लीची फ्लेवर यूज़ कर रहे है और इसे भी हमें थंडे दूद के साथ बनाना है गाइस सारी ड्रिंक बनाकर रेडी हो चुकी है मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ इन सारी ड्रिंक्स के लिए आपको थंडा सोडा, थंडा दूद और थंडा पानी ही यूज़ करना है और आपको इस सभी ड्रिंक्स में बरफ जरूर अड़ करना है तो ही इसका मज़ा आएगा यह सभी फ्लेवर्स बहुत ही ज़ादा जबरदस्त है गाईज और इन में से मेरा पॉसनल फेवरेट तो स्पाइसी सोडा और रॉयल फालूदा है अच्छली सभी अच्छे है बट मुझे यह दो सबसे ज़ाद अच्छे लगे और काला खटा वाला भी काफी अच्छा है बिल्कुल जुहू बीच वाली फीलिंग आएंगी आपको घर में तो क्यों ना इस रमजान हम सब फ्लेवरी के शर्बट ट्राइ करें तो इनका कॉंटाक नमबर और इनकी डीटेल्स हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे आप जरूर चेक करना अलहाफिस